एक छोटे से जंगल में हाथी रहते थे। उस जंगल में एक झील थी। झील का पानी पीकर सभी हाथी अपनी प्यास बुझाते थे। उस समय गर्मी बहुत पड़ रही थी। ज्यादा गर्मी के वजह से झील का सारा पानी सूख गया था। अब हाथी पानी के लिए बहुत परेशान रहने लगे। कई दिनों तक वे बिना पानी के रहे। एक दिन उनमें से एक हाथी जोर से कहता है, अब आप सब चिंता मत कीजिए, पानी मिल गया है। यह सुनकर सभी हाथी बहुत खुश हो जाते हैं और कहते हैं, तुम्हें कहाँ मिला पानी? वह हाथी कहता है, यहाँ से थोड़ी दूरी पर एक नदी है, चलो मैं तुम सबको अपने साथ ले चलता हूँ। सभी हाथी उसके पीछे जाते हैं और पेट भरकर नदी का पानी पीते हैं। उस नदी के पास बहुत सारे चूहे रहते थे। हाथियों के वजन के वजह से कई सारे चूहे मर जाते हैं। सारे चूहे हाथियों के पास जाकर कहते हैं, महाराज, नदी के पास हमारा परिवार रहता है, लेकिन आपके भारी वजन के कारण बहुत चूहे मर गए हैं। आपसे विनती है कि आप जंगल के किनारे से होकर आया करो। हम बेशक छोटे हैं, पर कभी न कभी हम भी आपके काम आ सकते हैं। उनमें से एक हाथी हंसते हुए कहता है, तुम इतने छोटे हो, तुम हमारे क्या काम आयोगे? हाथी कहते हैं, ठीक है, हम जंगल के किनारे से आया करेंगे। अगले दिन हाथी नदी में पानी पीने के लिए जाते हैं, तभी एक हाथी के ऊपर जाल गिर जाता है और शिकारी उसे उठाकर झील के पास ले जाते हैं और उसे रस्सी से बांध देते हैं। सभी हाथी चूहों के पास जाते हैं और उन्हें सारी बात बता देते हैं। चूहे कहते हैं, आप चिंता मत कीजिए, हम आपकी मदद करेंगे। रात होते ही चूहे उस हाथी के पास जाते हैं। चूहे अपने दांतों से रस्सी और जाल को काट देते हैं, जिससे वह हाथी बच जाता है। यह वही हाथी था जिसने उन चूहों का मजाक उड़ाया था। वह कहता है, मुझे माफ कर दीजिए, मैंने उस दिन आपको छोटा समझकर मजाक बनाया था। आज आपकी वजह से मेरी जान बची है। इस कहानी से हमें यह समझ आता है कि छोटे लोगों का कभी मजाक नहीं बनाना चाहिए। मुश्किल समय में कोई भी काम आ सकता है। जो काम चूहों ने किया था वह काम हाथी कभी नहीं कर सकते थे।